जिस जगा पे मैं खड़ा हूँ, उस जगा के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ और यहीं पर जो आप इस तरफ कैमरा को मैं चाहूँगा कि आप मूव करें और दिखाएं कि ये जो इस टेक्चर खड़ा हो रहा है इसके बारे में हुसेनाबाद में किस तरह से विवाद छिड़ गया सबसे पहली बात आपको मैं बता दूँ कि नगर पंचायत कहती है नगर पंचायत का दावा है कि ये जमीन हमारी है और बल्ली सिंग का कहना है कि ये जमीन हमारी है और यही आए दिन खबर छप रही है कि बल्ली सिंग अवैद रूप से कब्जा कर रहे है तो मैं ये आपको बता दूँ कि हुसेनाबाद की जो नगर पंचायत का एरिया है ये सैदाबाद में आता है और सैदाबाद का एरिया कि जमीन के लिए जो विवाज छिडा हुआ है वो काफी दिनों से है और काफी जोर सोर से ये मुद्दा उछाला जा रहा है और यही नहीं हमारे नगर अध्याक्ष जो है आने वाले दिनों में यानि साथ तारीख को इसी मुद्दे पर धरना परदसन भी करने वाले है और आपको मैं बताता चलूँ कि ये खाता नंबर बावन और प्लॉट नंबर छे सो और कुल रगवा यहां का चौतिस डिस्मिल नक्से के हिसाब से जब हम देखते हैं खत्यान देखते हैं तो ये पता चलता है खत्यान के अनुसार जमेन समिलात मालिक दिखती है जब आरवी सी चैनल ने संपर्क क्या नगर पंचाज से कि आप किस तरह से दावा करते हैं कि जमीन आपकी है तो उन्होंने चार कागज दिये जिसमें तीन कागज बली सिंग के ही मिले और एक कागज नंदी डॉक्टर के आपको ये भी वाज़े करता चलूं कि ये नोटिफाइड एरिया की रसीद के साथ साथ राजस्त रसीद भी बली सिंग को ही प्राप्त है बली सिंग का लगान 83-84 से AR से बंधा है बली सिंग ने आगे बताया कि इस भवन का जो हमने निर्मान किया है या जो चार दिवारी क इसके लिए भी नगर पंचायत में मुझसे लगभग 3000 से जादा रुपए लिए वे हैं जो नोटिफाइड एरिया की रसीद के लिए वहां से भी मुझे रसीद प्राप्त है और यही नहीं अंचल ने मुझे इसकी अनुमती दी है SDO ने भी अनुमती दी है और कई लोगों का तो यह भी कहना है पूछे जाने पर के यहां पर कभी कच्चे का मकान था और खपड़ा पोस मकान था कई टाल थे लकड़ी के रखे हुए पहले जो मैं आपको बता रहा हूं यह 1984 की बात है जब यह लकड़ी का टाल और यहां प जाने वाले वैक्ति का है और उसी का कागज नगर पंचायत दिखा रहा है यह भवन जो आप देख रहे हैं अखिल भारतिये पुर्विसानिक सेवा परिशत का यह 2000 में बनाया गया था और बल्ली सिंग के अनुसार यह कहा जाता है कि यह भवन जो है निर्मान जो किया है न बनता है अब अफ्सोस के बात है कि हमारे साथ नगर अध्यव, बाद जबरन ये रखत कर रहे हैं और बुढ़ापे में हमें परसारीत कर रहे हैं, मांसी कुछ से परसारीत हो, सारेजी कुछ से परसारीत हो, आगे चलकर कि भेमाइन के उपर कानून संबत विजी विवस्ता कमशार हो गगा है, और आगे मैं अभिवत्ताओं से राय ले रहा हूं कि इस पर क्या करवाय की जा सकती है, ऐसे इनका तो मेरा चरीत हणनन हो रहा है परसा हननन हो रहा है, और इस 75 साल के उमर में 24 साल के उमर में तो हो सकता है कि आत्म हत्या के अत्य पर मैं पहुंच जाओं मांसी को पीडियों के कारण हो सकता है यह करके आत्म हत्या भी कर सकता है जिसका सहरा रोग तो नगर धेक्स ससी कुमार जी पर ही जाएगा आज के लिए बस इतना ही शेख मजाइद उसनाबादी के साथ बने रही आर बी सी चैनल पर हम कराते रहेंगे आपको हरा हकिकत से रूबरू लाइक करें शेयर करें और ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स दें